आप और आपका एक दोस्त एक छोटी सी कोशिश करके एक मोबाइल ऐप बनाते हो, पर किसी को नहीं पता था कि आपकी ये मासूम सी कोशिश एक दिन 100 बिलियन डॉलर का एम्पायर बन जाएगा। एक ऐसा एम्पायर जो कई सारे राज, लॉ सूट्स और कंट्रोवर्सीज से भरा हुआ है। uber, जिस कंपनी को आज हम सब सिर्फ एक टैक्सी मंगाने का ऐप समझते हैं, वो दरअसल इससे कई ज्यादा है। ऐसे कई सारे राज हैं इस कंपनी के जो आज आप सब लोगों से छुपाए जाते हैं, क्योंकि दरअसल ऊपर से देखने में ये कंपनी जितनी सिंपल लगती है, ये उससे बिल्कुल अलग है। आज हम में से जब भी कोई uber बुक करता है तो वो कभी ये नहीं सोचता कि मेरे साथ कुछ गलत हो सकता है, इस कंपनी में कुछ गड़बड़ भी हो सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि आज भी इस कंपनी के कई सारे राज हैं जो ज्यादातर लोगों को मालूम ही नहीं है। uber ने पिछले कुछ सालों में ऐसी कई सारी चीजें करी हैं जिनसे आज भी बहुत लोग अनजान हैं। अब सवाल ये है कि आखिर क्या है वो चीजें, ऐसा क्या किया है इस कंपनी ने जो आज भी इसको सबसे कंट्रोवर्शियल कंपनी माना जाता है। आइए जरा डिटेल में समझते हैं आज के इस वीडियो में। तो ये कहानी शुरू होती है 31 दिसंबर 2008 को, जब गैरेट कैंप और ट्रेविस कैलनिक ये दो दोस्त पेरिस में न्यू ईयर सेलिब्रेट करके एक क्लब से बाहर निकलते हैं। दोनों होटल जाने के लिए टैक्सी ढूंढते हैं, मगर बहुत देर इंतजार करने पर भी उनको कोई टैक्सी नहीं मिलती। फिर कुछ देर बाद एक टैक्सी आकर इनके सामने रुकती है, मगर उस टैक्सी का ड्राइवर इन दोनों से होटल जाने के लिए 800 यूरो मांगता है। अब वैसे देखा जाए तो ये एक छोटा सा इंसिडेंट है, पर इन दोनों में से किसी ने नहीं सोचा था कि ये एक इंसिडेंट आगे चलकर 100 बिलियन डॉलर की कंपनी बन जाएगा। फिर जब ये दोनों पेरिस से सैन फ्रांसिस्को वापस आते हैं तो इस टैक्सी की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये लोग uber कैब नाम का एक ऐप बनाते हैं। अब ट्रेविस जो था वो पहले भी साल 2001 में रेड स्वूश नाम का एक स्टार्टअप बना चुका था, जो कि एक peer to peer file sharing company थी। लेकिन साल 2007 में आकामाई नाम की एक कंपनी रेड स्वूश को 2 मिलियन डॉलर में एक्वायर कर लेती है। अब जब ये दोनों uber कैब नाम का ऐप बना लेते हैं तो उस टाइम पर कंपनी के फाउंडर्स का ये आइडिया था कि uber बहुत सारी कैब्स को खरीदेगी और खुद उसको एज अ टैक्सी ऑपरेट करेगी, ताकि लोगों को जब भी कैब चाहिए हो तो वो यहाँ से अपनी कैब बुक कर पाए। लेकिन ट्रेविस का जो पुराना स्टार्टअप एक्सपीरियंस था वो यहाँ पे काम आता है और वो तुरंत इस आइडिया को चेंज करने की एडवाइस देते हैं। उनका कहना था कि अगर टैक्सी ही प्रोवाइड करनी है तो हमें टैक्सी खरीदने की जरूरत क्या है, मतलब कि हम किसी भी प्रकार की टैक्सी ओन ही नहीं करेंगे, हम बस लोगों को एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराएंगे, जिससे होगा ये कि जिन लोगों को टैक्सी की सर्विस चाहिए होगी वो हमारी ऐप से टैक्सी बुक कर लेंगे और जिनके पास खुद की टैक्सी है वो अपनी टैक्सी को हमारे यहाँ पर रजिस्टर करवा सकते हैं, ताकि बिना किसी दिक्कत के उन लोगों को कस्टमर्स मिल पाए। तो ट्रेविस बोलते हैं कि बिना कोई टैक्सी खरीदे भी हम यहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। लेकिन पता है जब uber स्टार्ट हुई थी तो फाउंडर्स के पास ज्यादा रिसोर्सेज नहीं थे, मगर फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी। उनके पास जो भी था उन्होंने उसका इस्तेमाल किया और आगे बढ़ते गए। सेम इसी तरीके से आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने बिजनेस को ऑनलाइन ले जाना चाहते हैं, मगर ये करने के लिए उनके पास भी रिसोर्सेज नहीं है। आज तक तो ऐसा ही होता था, पर अब नहीं होगा, क्योंकि अगर कोई भी अपने बिजनेस को ऑनलाइन ले जाना चाहता है, अपना एक ई कॉमर्स स्टोर सेटअप करना चाहता है, तो वो ये फ्री में कर सकता है और वो भी बहुत ईजिली। दिखाता हूँ कैसे। मैंने यहाँ पे उडू खोल रखा है। अब मैं सबसे पहले स्टार्ट now it's free पर क्लिक किया और ई कॉमर्स एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लिया। अब मैं एक ऑनलाइन स्टोर खोलना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सारी डिटेल्स को ऐड कर लूंगा। जैसे मेरे को कपड़े बेचने हैं और मैं चाहता हूँ कि मेरी सेल्स इंक्रीज हो। अब जो भी पेजेस और फीचर्स की मेरे को जरूरत है वो मैंने यहाँ पे ऐड करे। जैसे यहाँ देखो शॉप, ये ऑलरेडी सिलेक्टेड है क्योंकि बाय डिफॉल्ट मैं यहाँ पे एक ई कॉमर्स स्टोर बना रहा हूँ। अब बस मैंने थीम सिलेक्ट करी और ये है मेरे सामने, जहां पर मैं बहुत ही सिंपल तरीके से हर एक चीज को अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकता हूँ। फेवरेट ब्लॉक्स को ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूँ, टेक्स्ट चेंज कर सकता हूँ, कलर चेंज कर सकता हूँ और भी बहुत कुछ। हर चीज 100% कस्टमाइजेबल है। अब बस करना कुछ नहीं है, यहाँ पे अपना प्रोडक्ट डाला और उसके लिए न्यू में जाकर प्रोडक्ट सिलेक्ट करना है, प्रोडक्ट में नाम डाला और उसके बाद बस सेल्स का प्राइस डालना है और टैक्सेस भी स्पेसिफाई कर सकते हो। यहाँ प्रोडक्ट पेज में डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा, इमेजेस ऐड कर दूंगा और बस इतना ही था। अब हम रेडी है सेलिंग स्टार्ट करने के लिए। अमेजिंग है ना? ये सब कुछ करने के लिए पैसे नहीं देने हैं, बिल्कुल फ्री है। ये सब ना जनरली बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है अगर आप किसी दूसरे तरीके से करोगे तो, but with Odoo personally recommending ये बहुत ईजी बन जाता है। And you know what the best part is कि उडू के ऊपर आपका पहला एप्लीकेशन लाइफ टाइम के लिए फ्री है, प्लस आपको अनलिमिटेड फॉरएवर सपोर्ट और होस्टिंग, और सिर्फ इतना ही नहीं, एक साल के लिए कस्टमाइज डोमेन नेम भी मिलता है। तो जो चीजें पहले बहुत मुश्किल हुआ करती थी आज आप उसको बहुत आराम से कर सकते हो। उडू ये प्लेटफॉर्म जो है इसका लिंक मैंने आप सब लोगों के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में डाल रखा है, आप वहां से जाकर इसको फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो। अब देखो, इनिशियली जब uber लॉन्च हुई थी तो इन्होंने सिर्फ ब्लैक लग्जरी कार्स को ही as a taxi service provide किया, जिसका नॉर्मल प्राइस टैक्सी के कंपैरिजन में 1.5 गुना ज्यादा था। लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर जो कस्टमर्स थे उनको ये तीन फायदे मिल रहे थे जो किसी भी एक नॉर्मल टैक्सी में नहीं मिलते। जिसमें पहला बेनिफिट था मोबाइल से टैक्सी ऑर्डर कर दो। उस जमाने में ना अकेली uber ही एक ऐसी कंपनी थी जहां पर आप बिना किसी मेहनत के अपने मोबाइल से टैक्सी बुक कर सकते थे। फिर जो दूसरा बेनिफिट था वो था ट्रैकिंग। जो गाड़ी यहाँ बुक करी है कस्टमर्स उनको ट्रैक भी कर सकते थे कि आखिर वो गाड़ी कितनी दूर है और कब तक आएगी। और इसके बाद जो तीसरा बेनिफिट था वो था पेमेंट्स, कि जो कस्टमर्स थे वो यहाँ पर अपने कार्ड के जरिए डायरेक्टली टैक्सी को पे कर सकते थे, जो कि उस टाइम पर कर पाना बहुत मुश्किल होता था। अब इन तीन कारणों की वजह से बस कुछ ही वक्त में सैन फ्रांसिस्को के जो अमीर लोग थे उनके बीच में uber कैब काफी पॉपुलर हो जाती है। लेकिन तभी एक बहुत बड़ी मुसीबत आकर खड़ी होती है। अक्टूबर 2010 की बात है। जैसे ही सैन फ्रांसिस्को में अथॉरिटीज को uber के बारे में पता लगता है तो वो इनसे आकर कहते हैं कि तुम लोग कानून तोड़ रहे हो, ये बिल्कुल भी नहीं चलेगा, तुम्हें अपनी कंपनी बंद करनी पड़ेगी। अब अथॉरिटीज ऐसा इसलिए कह रही थी क्योंकि उस वक्त पर जो भी टैक्सी कंपनी सैन फ्रांसिस्को में ऑपरेट कर रही थी उन सबके पास अपनी टैक्सी थी और जो भी टैक्सी ड्राइवर्स थे वो भी उस टैक्सी कंपनी के ही एम्प्लॉय थे, लेकिन uber के पास इनमें से कुछ नहीं था। इसलिए अथॉरिटीज इनसे कहती है कि अगर तुमने अपनी टैक्सी कंपनी को बंद नहीं किया तो पूरी की पूरी uber टीम को जेल हो सकती है और तुम्हें फाइन भी देना पड़ेगा। अब जब ऐसा होता है तो गवर्नमेंट की तरफ से जेल का नाम सुनकर पूरी टीम सदमे में चली जाती है। मगर इनमें से एक आदमी था जो अभी भी बहुत ही शांत बैठा हुआ था, और वो आदमी कोई और नहीं बल्कि था कंपनी का चीफ एडवाइजर ट्रेविस कैलनिक। फिर जब बात थोड़ी सी और बढ़ने लगती है तो ट्रेविस खड़े होकर कहते हैं कि हम तो कोई टैक्सी कंपनी है ही नहीं, बल्कि हम तो एक टेक्नोलॉजी कंपनी है, और जो ड्राइवर्स हैं वो भी हमारे कोई एम्प्लॉय नहीं है, बल्कि they are partners. ये जो इंसिडेंट था, इस इंसिडेंट के बाद ट्रेविस अपनी कंपनी के नाम से कैब हटाकर uber कैब को uber कर देते हैं। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि अगर uber अपनी कोई टैक्सी ओन नहीं करती, ड्राइवर भी इनके खुद के नहीं है, तो फिर कस्टमर से कौन सी राइड का कितना पैसा लेना है, आखिर ये कंपनी डिसाइड कैसे करती है। तो देखो, ये करने के लिए uber एक फेयर कैलकुलेटर का इस्तेमाल करती है जो कि कुछ इस तरीके से काम करता है। तो देखो, सबसे पहले आता है uber का बेस फेयर, जो कि डिपेंड करता है कि आखिर गाड़ी कौन सी है, जैसे कि Uber Go, Uber X, Uber XL, Uber Black। Uber के पास कई सारी गाड़ियां हैं, तो इनमें से कौन सी गाड़ी बुक कर रहे हो उसके ऊपर डिपेंड करता है बेस फेयर। उसके ऊपर ऐड होता है cost per minute multiplied by time, फिर उसके ऊपर ऐड किया जाता है cost per kilometre multiplied by time, और उसके बाद ये सारी चीज़ें एक डबल ब्रैकेट में आती है और इसको मल्टीप्लाई किया जाता है uber के सर्ज मल्टीप्लायर से। और ये सब कुछ होने के बाद इसके अंदर बुकिंग फी और एडमिन कॉस्ट को ऐड किया जाता है, और उसके बाद जो रेट निकल कर आता है वो होता है आपका प्राइस जो आपको पे करना होगा। अब ये जो सर्ज मल्टीप्लायर है आखिर ये कैसे काम करता है? तो देखो, ये जो सर्ज मल्टीप्लायर है ये कुछ इस तरीके से काम करता है। कोई एक लोकेशन होगी, लेकिन उस लोकेशन के अंदर कस्टमर्स तो बहुत सारे होंगे मगर ड्राइवर्स कम होंगे। फिर वहीं पर कोई दूसरी लोकेशन होगी जहां पर ड्राइवर्स तो बहुत सारे हैं लेकिन कस्टमर्स बहुत ही कम है। तो इस चीज़ को बैलेंस आउट करने के लिए uber अपने सर्ज मल्टीप्लायर का इस्तेमाल करता है। इस सर्ज मल्टीप्लायर की अगर वर्किंग को समझे तो ये जो पूरा मैप होता है ये पूरे मैप को अलग अलग हेक्सागन्स के अंदर डिवाइड करते हैं, और उसके बाद जिस भी हेक्सागन के अंदर अगर कम डिमांड होगी, मतलब कि जो कस्टमर्स है वो कम है लेकिन ड्राइवर ज़्यादा है, और वहीं पर जो दूसरा हेक्सागन है वहाँ पर अगर दिख रहा होगा कि डिमांड ज़्यादा है लेकिन ड्राइवर्स कम है, तो वहाँ पर uber अपना सर्ज मल्टीप्लायर लगा देगा। अब मान लो अगर सर्ज मल्टीप्लायर लगा रखा है 2x का, तो बेसिकली जहां पर डिमांड ज़्यादा हो रखी है वहां पर जो प्राइस है uber का वो 2 गुना बढ़ जाएगा। जिस चीज़ को देखकर जो ड्राइवर्स हैं जो कि अभी एक ऐसे एरिया में है जहां पर डिमांड कम है, वो वहां से मूव करेंगे उस एरिया में जहां पर इस वक्त डिमांड ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि वहां पर उनको ज़्यादा पैसे मिल रहे होंगे तो वो ज़्यादा पैसों के लालच में वहां पे मूव करेंगे। अब इससे होगा क्या, जो कस्टमर्स हैं उनको भी गाड़ी मिल जाएगी और जो ड्राइवर है वो भी एक सही लोकेशन पर पहुंचकर अपने कस्टमर को पिक कर लेगा। साल 2010 जब अथॉरिटीज uber के ऑफिस में आकर uber के एम्प्लॉयज को जेल की धमकी देते हैं, तो उस वक्त पर जो कंपनी के CEO थे वो थे रायन ग्रेव्स। मगर इस इंसिडेंट के बाद दिसंबर 2010 में वो अपनी पोजीशन से स्टेप डाउन करते हैं और जो ट्रेविस कैलनिक थे वो बनते हैं uber के नए सीईओ। और यही वो जगह थी जहां से शुरू होती है uber की असली कहानी। ट्रेविस ने सीईओ बनते ही गवर्नमेंट की वार्निंग्स को इग्नोर करना शुरू कर दिया और तेजी से वो कंपनी को सैन फ्रांसिस्को के बाहर बाकी शहरों में भी एक्सपैंड करने लगे। मई 2011 में न्यूयॉर्क में, सितंबर के अंदर शिकागो, इसके साथ साथ उन्होंने कई सारी अमेरिकन सिटीज के अंदर अपने बिजनेस को बढ़ाना शुरू कर दिया। यहां तक कि uber ने तेजी से ड्राइवर्स को अपने साथ कनेक्ट करने के लिए फ्री में आईफोन्स तक ऑफर करने शुरू करे। बस आप इतना करो कि आप ये आईफोन लो और हमारे साथ uber ज्वाइन करो, और इस आईफोन के अंदर uber ऐप पहले से इंस्टॉल्ड होती थी। अब ड्राइवर्स तो खूब सारे आ गए, पर कस्टमर्स का क्या? तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स को प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए uber ने अपनी जो पहली ट्रिप थी वो फ्री कर दी और सेकंड और थर्ड ट्रिप के ऊपर अच्छे खासे डिस्काउंट्स भी ऑफर करे। अब यहाँ पे आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि आखिर ये सब कुछ करने के लिए uber के पास पैसा कहाँ से आ रहा था। तो ये जो सारा का सारा पैसा था ये दरअसल इन्वेस्टर्स दे रहे थे। uber ने साल 2010 में सीड फंडिंग राउंड उठाया था जिसके अंदर उन्होंने $4 मिलियन रेज करे। उसके बाद 2011 के अंदर वो फंडिंग का सीरीज ए राउंड उठाते हैं जिसके अंदर वो $11 मिलियन की फंडिंग लेते हैं और उसके बाद जाकर उसी साल दिसंबर में उन्होंने दोबारा से $37 मिलियन की फंडिंग उठाई। और ये जो फंडिंग का पैसा था इसी पैसे का इस्तेमाल करके ट्रेविस ने अपनी कंपनी को इंटरनेशनली एक्सपैंड करना शुरू कर दिया। पहले फ्रांस, फिर 2012 में कनाडा और उसके आगे चलकर यूके के अंदर भी अपने ऑपरेशंस करने शुरू करे। अब जैसे जैसे uber नई सिटीज में एंटर कर रही थी वैसे ही उन सिटीज की जो लोकल गवर्नमेंट और रेगुलेटर्स थे वो सब के सब हाथ धोकर uber के पीछे पड़ते जा रहे थे। क्योंकि असल में होता ये था कि हर एक सिटी के अंदर अलग अलग टैक्सी कंपनीज हुआ करती थी जो कि वहां की मैक्सिमम टैक्सीज को कंट्रोल करती थी। इसके अलावा जो इंडिपेंडेंट टैक्सी ड्राइवर्स होते थे वो सभी लोग भी अपनी एक एसोसिएशन बनाकर रखते थे ताकि इस कम्युनिटी को अगर किसी भी तरीके की दिक्कत हो तो ये लोग साथ मिलकर उसे सॉल्व कर पाए। अब जब uber नए नए शहरों में घुसती है तो यही लोग uber के दुश्मन बन जाते हैं, क्योंकि इनमें से ज्यादातर लोगों को ऐसा लगता था कि uber इनके शहर में आकर ऑपरेट करेगी और इनका पूरा धंधा खराब कर देगी। हर कोई ये सोचता था कि सब लोग इन्हीं की ऐप से टैक्सी मंगाएंगे तो हमारे पास कोई डायरेक्टली क्यों ही आएगा। यही कारण था कि ये टैक्सी कंपनीज अपने पॉलिटिकल कनेक्शंस का इस्तेमाल करती थी और वहां की जो लोकल गवर्नमेंट होती थी उनसे uber के ऊपर प्रेशर बनवाते थे ताकि ये कंपनी शहर छोड़कर चली जाए। इनफैक्ट इनमें से कई कंपनीज ने तो uber के ऊपर unfair competition, anti trust law और टैक्सी रेगुलेशंस को वॉयलेट करने के लिए भी कोर्ट तक में केसेस कर दिए। लेकिन इन सब के बावजूद भी uber इन सारी चीज़ों को लगातार इग्नोर करती आ रही थी, जिसके कारण लोकल गवर्नमेंट को ये लगने लगा था कि uber जो है वो अब हमारे साथ कोऑपरेट नहीं कर रही है। इसलिए फिर कई सारे तरीकों से इन्होंने uber चलाने वाले ड्राइवर्स को धमकी देना शुरू कर दिया। उन्होंने ये तक कहा कि अगर कोई भी ड्राइवर uber के लिए काम करेगा तो उसकी गाड़ी जब्त कर ली जाएगी, क्योंकि लोकल गवर्नमेंट का ये मानना था कि ऐसा करने से जो ड्राइवर्स हैं उनके दिल में एक डर बैठ जाएगा और जल्दी सारे ड्राइवर्स uber के लिए काम करना ही छोड़ देंगे। लेकिन मजेदार बात तो ये है कि ट्रेविस और उसकी टीम इन सभी लोगों से दो कदम आगे थे, क्योंकि जैसे ही लोकल गवर्नमेंट ने ये कदम उठाया ट्रेविस ने तुरंत uber ड्राइवर्स को ये कहना शुरू कर दिया कि देखो, अगर लोकल अथॉरिटी आपकी कार जब्त कर लेती है तो उसके पैसे आपको कंपनी देगी, इसलिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप आराम से uber के लिए टैक्सी चलाओ। मगर एक दिक्कत थी, क्योंकि ट्रेविस ने ड्राइवर्स को ये बोल तो दिया था, लेकिन मन ही मन उसको भी पता था कि ये जो कार के पैसे देने वाला गेम है ये लंबे समय तक कंपनी उनके लिए नहीं खेल सकती है। प्लस उस वक्त पुलिस और लोकल गवर्नमेंट ये दोनों ही uber के पीछे इस तरीके से पड़ गए थे कि पुलिस वाले खुद uber के कस्टमर्स बनकर ऐप से टैक्सी बुक करने लग गए थे। और जैसे ही uber का ड्राइवर अपनी टैक्सी लेकर इनके पास पहुंचता था, ये लोग ड्राइवर और उसकी गाड़ी दोनों को पकड़ लेते थे। मगर जैसे ही ये प्रॉब्लम बढ़ने लगती है तो इसको सॉल्व करने के लिए ट्रेविस एक मास्टर स्ट्रोक खेलते हैं। ट्रेविस ने तुरंत अपनी टीम को एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाने के लिए कहा जो कि उनके ड्राइवर्स को लोकल गवर्नमेंट और पुलिस ऐसे लोगों से बचा कर रखे, और इस सॉफ्टवेयर का नाम था ग्रे बॉल। ये जो सॉफ्टवेयर था ये geo fencing, credit card database mining, device identification और सोशल मीडिया सर्चेस का इस्तेमाल करता था ये पता लगाने के लिए कि आखिर जो बंदा uber का ऐप डाउनलोड करके बैठा हुआ है वो है कौन, वो नॉर्मल बंदा है या फिर वो कोई गवर्नमेंट का आदमी है जो कि बस ड्राइवर्स को पकड़ने के लिए uber के ऐप का इस्तेमाल कर रहा है। यहाँ तक कि इन लोगों को आइडेंटिफाई करने के लिए जो ग्रे बॉल सॉफ्टवेयर है वो आपके स्मार्टफोन की हैबिट्स को भी ट्रैक करता था, जिससे कि ये पता लग पाए कि कौन सा बंदा है जो बार बार ऐप को खोलकर देख रहा है मगर कैब बुक नहीं कर रहा। अब देखो ये काम कैसे करता था। जैसे ये ऐप किसी डेंजरस यूजर को आइडेंटिफाई करता था तो वो ऑटोमेटिकली शैडो बैन हो जाता था। मतलब कि अगर वो यूजर uber ऐप को खोलेगा तो उसको वो कैब्स ही नहीं दिखाई देंगी जो कि उसके एरिया में है। उसको हमेशा ऐसा लगेगा कि मेरे एरिया के अंदर तो कैब्स अवेलेबल ही नहीं है, लेकिन असलियत में वहां पर बहुत सारी कैब्स होती थी और लोग uber का यूज भी कर रहे थे, बस उस यूजर को नहीं दिखती थी जिसको uber ने शैडो बैन कर रखा है। और अगर बाई चांस किसी शैडो बैन यूजर को टैक्सी दिख भी जाती थी और वो उसे ऑर्डर भी कर देता था तो वो राइड अपने आप कैंसिल हो जाती थी, क्योंकि जो टैक्सी शैडो बैन यूजर ने बुक करी थी वो रियल में कोई टैक्सी थी ही नहीं। बस ग्रे बॉल सॉफ्टवेयर की मदद से उस कस्टमर को ये दिखाया जा रहा था कि यहाँ पर टैक्सी मौजूद है। अब जब ये सब कुछ चल रहा था तो कुछ वक्त में ट्रेविस को ये समझ आता है कि ये जो सफेद झूठ कंपनी बोलती हुई आ रही है वो कभी ना कभी तो पकड़ में आ ही जाएगा। इसलिए इस चीज से बचने के लिए वो यहाँ पर एक नई बिजनेस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करता है, जिस स्ट्रेटजी को कहा जाता है लॉबिंग। जैसे ही uber के पास किसी शहर में अच्छा खासा यूजर बेस बन जाता था तो वो उसी पब्लिक सपोर्ट का इस्तेमाल करती थी उस शहर के अंदर अपनी कंपनी को लीगलाइज करवाने के लिए। जब uber किसी नए शहर में एंट्री लेती थी ना, तो वो कंपनी कभी भी किसी सिटी के लोकल मेयर या फिर ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी से बात करती ही नहीं थी, बल्कि ये लोग सीधा जाते थे हेड ऑफ स्टेट से मुलाकात करने, ताकि वो टैक्सी रेगुलेशंस को इनके लिए चेंज कर पाए और जो राइड हेलिंग कंपनीज हैं उनको लीगलाइज कर दिया जाए। और ऐसा करने के लिए uber के एग्जीक्यूटिव्स बार बार French president Emmanuel Macron, US के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और Joe Biden, Irish prime minister Enda Kenny, Israeli prime minister Benjamin Netanyahu, UK के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन और former UK chancellor George Osborne, इन सारे लोगों से रेगुलरली मिलते थे, जिसके कारण बस कुछ ही वक्त में जो राइड हेलिंग सर्विसेज थी वो धीरे धीरे इन सारी जगहों पर एक लीगलाइज इंडस्ट्री का रूप लेने लगी। पर जब ऐसा होता है तो इसी मार्केट में नए नए प्लेयर्स अपनी एंट्री लेना शुरू कर देते हैं। जैसे अमेरिका में uber के खिलाफ एक कंपनी शुरू होती है जिसका नाम था लिफ्ट, इंडिया में आई ओला, और ऐसे कई सारे देशों में जो uber का कंपटीशन था वो बढ़ने लगा। अब uber को जैसे ही ये होता हुआ दिखता है तो कंपनी एक नया प्लान बनाती है कि कैसे वो अपने कंपटीशन को मार्केट से मिटा सके। और ये जो कहानी है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसलिए ध्यान से सुनना। अपनी शुरुआत से लेकर आज तक कनाडा और यूएस uber के सबसे बड़े मार्केट रहे हैं। 2022 में uber ने 31.8 बिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू जनरेट किया था, जिसमें से यूएस और कनाडा इन दोनों कंट्रीज का मिलाकर इसका 61% यानी कि 19.4 बिलियन डॉलर्स आया था। यही कारण है कि इन दोनों कंट्रीज में uber अपने किसी भी कॉम्पिटिटर को जिंदा नहीं रहने दे सकता। जून 2012 की बात है, अमेरिका में जॉन जिमर और लोगन ग्रीन ये दो लोग मिलकर लिफ्ट नाम की कंपनी शुरू करते हैं और ये कंपनी कुछ ही वक्त में uber की डायरेक्ट कॉम्पिटिटर बन जाती है, क्योंकि लिफ्ट जो है वो uber की तरह लग्जरी नहीं बल्कि अफोर्डेबल टैक्सी राइड सेगमेंट का जो मार्केट था उसको कैप्चर कर रही थी। अब ये कंपनी ट्रेविस की आंखों में बुरी तरीके से चुभती है। तो पता है क्या होता है, जो कंपनी आज से पहले लोकल गवर्नमेंट्स और लोकल अथॉरिटी से बात तक नहीं करती थी, अब वो उन्हीं के साथ मिलकर लिफ्ट को हटाने के लिए एक फ्रंट बनाते हैं। वो फ्रंट ये था कि 2012 में जो uber अभी तक सिर्फ लग्जरी ब्लैक टैक्सीज प्रोवाइड कर रही थी, अब जुलाई 2012 से उसने लग्जरी के साथ साथ अफोर्डेबल कार सेगमेंट में भी अपनी एंट्री कर ली और उन टैक्सी ओनर्स को भी अलाउ किया कि वो भी अपनी टैक्सीज uber के ऊपर आकर लिस्ट करवाए। मतलब कि अब हाई क्लास हो या नॉर्मल, हर बंदा uber का ही इस्तेमाल करके अपनी राइड बुक कर सकता है। अब लिफ्ट जो कि एक नई नई कंपनी बनी थी, उसने ड्राइवर्स को हायर करने के लिए जो लोकल कम्युनिटीज और लोकल अथॉरिटीज थी उनके बीच में छोटी छोटी पार्टीज ऑर्गेनाइज करना शुरू किया। लेकिन जो uber थी वो इन पार्टीज को बीच में ही खराब कर देती थी। जितने भी ड्राइवर्स लिफ्ट की पार्टी में जाया करते थे उनको इंडिविजुअली टारगेट करके uber अपने प्रमोशन कोड्स और ऑफर भेजती थी ताकि लोग लिफ्ट को छोड़कर अब uber की तरफ अट्रैक्ट हो। फिर इसी चीज को टैकल करने के लिए लिफ्ट अपनी मार्केटिंग और ब्रांड प्रमोशन करती है और अपने सभी ड्राइवर्स को बोलती है कि वो लोग अपनी गाड़ी के आगे एक बड़ी सी पिंक मुस्टैच लगाए जो कि लिफ्ट ने ही उन्हें दी है। अब ये जो चीज थी ये काफी अलग थी, इसलिए स्टार्टिंग में तो ये खूब काम किया, मगर कुछ ही वक्त में इसी चीज को साफ करने के लिए uber ने अपना campaign shave the stache launch कर दिया। अब आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी, मगर इस कैंपेन के अंदर जो uber के एम्प्लॉयज थे उनका काम था कि वो लिफ्ट के ऊपर अपनी राइड बुक करे और जितने भी लिफ्ट के ड्राइवर्स हैं उनको बिजी रखे, और जैसे ही वो राइड लेकर उनके पास पहुंचे तो वो उस ड्राइव को कैंसिल कर दें। इससे होता ये था कि जो लिफ्ट के ड्राइवर्स हैं वो हमेशा बुकड रहते थे और जो असली कस्टमर्स हैं जिनको एक्चुअली में ट्रैवल करना है वो सब के सब uber के पास चले जाते थे, क्योंकि जो लिफ्ट के ड्राइवर्स थे उनको तो uber के एम्प्लॉयज ने फेक बुकिंग के चक्कर में अटका रखा था। अब सिंपल सी बात है, जब कस्टमर्स को लिफ्ट पर कैब मिल ही नहीं रही है तो वो कहाँ जाएंगे? uber के पास। लेकिन पता है, ये तो बस शुरुआत थी, क्योंकि uber ने लिफ्ट को ख़त्म करने के लिए एक और टूल कोड इस्तेमाल किया जिसका नाम था हेल। दरअसल uber के पास पहले एक हेवन नाम का सॉफ्टवेयर हुआ करता था। ये सॉफ्टवेयर बेसिकली एक गॉड व्यू मैप था जो कि uber ड्राइवर्स को एग्जैक्ट लोकेशन बताने में हेल्प करता था। लेकिन जो हेल था उसकी मदद से uber ये पता लगाना चाहती थी कि आखिर वो कौन सा ड्राइवर है जो uber और लिफ्ट दोनों कंपनीज के लिए काम कर रहा है। और बस एक बार uber उस ड्राइवर को आइडेंटिफाई कर ले तो उसके बाद उसे बहुत सारे कैश बोनस, डिस्काउंट और एक्स्ट्रा राइड्स ऑफर करी जाती थी ताकि वो लिफ्ट को छोड़कर सिर्फ uber के साथ काम करे। और ऐसा हुआ भी, क्योंकि ये करने के बाद कई सारे ड्राइवर्स ने लिफ्ट को छोड़कर सिर्फ uber के साथ काम किया। और जैसे ही ये होता था तो उस ड्राइवर को uber के द्वारा दिए जाने वाले सारे फायदे ये धीरे धीरे कम कर दिए जाते थे। यहाँ तक कि जो ड्राइवर सिर्फ लिफ्ट के लिए काम कर रहे थे उनको uber driver बनाने के लिए uber अपने एम्प्लॉयज को कहता था कि आप लिफ्ट के ऐप से उनके लिए बुक करो, उन ड्राइवर्स के साथ बात करो और उनको कन्विंस कर लो कि वो लिफ्ट छोड़कर uber में आ जाए। ट्रेविस ये सब कुछ कर रहा था लिफ्ट को बर्बाद करने के लिए। और हैरानी की बात तो ये है कि ट्रेविस यहाँ पर रुकता नहीं है, बल्कि अब वो ये सोच रहा था कि किस तरीके से लिफ्ट को फंडिंग लेने से भी रोक दिया जाए। और ऐसा करने के लिए ट्रेविस जब भी कोई इन्वेस्टर लिफ्ट के साथ फंडिंग की मीटिंग करता था तो उसको फोन करता था और उसे बोलता था कि सुना है आप लिफ्ट में इन्वेस्ट कर रहे हो, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि uber भी फंडिंग लेने वाली है। और ये चीज़ सुनकर सारे इन्वेस्टर्स एकदम डर जाते थे और वो लिफ्ट में अपना पैसा ना लगाकर uber में पैसा इन्वेस्ट करते थे, क्योंकि जो uber थी वो लिफ्ट से ज़्यादा बड़ी कंपनी थी। इसी तरह से ट्रेविस ने अपनी चालाकियों का इस्तेमाल करके अपने सभी कॉम्पिटिटर्स को फंडिंग तक लेने से रोक दिया। लेकिन यहाँ पर सवाल यह आता है कि आखिर उन लोगों का क्या जो अपनी रोजी रोटी के लिए uber के साथ टैक्सी चलाते हैं, uber ड्राइवर्स। आखिर उनके साथ इस कंपनी ने ऐसा क्या किया है जो ये कंपनी आज इतनी कंट्रोवर्शियल है। 11 फरवरी 2017 35 साल के प्रवीण कुमार जहर खाकर अपनी जान दे देते हैं क्योंकि वो अपनी uber टैक्सी की EMI नहीं दे पा रहे थे। बिल्कुल इसी तरह से जनवरी 2018 में भी 27 साल के uber driver Mohammad Zaheer ने भी आत्महत्या कर ली। और ऐसे ही फरवरी 2018 में यूएस के अंदर भी डाउ शिफ्टर नाम के एक uber driver ने सेम इसी तरीके से अपनी जान दे दी। और न जाने ऐसे कितने uber ड्राइवर्स हैं जिन्होंने अपनी जान सिर्फ इसलिए दे दी क्योंकि वो अपनी गाड़ी की EMI नहीं दे पा रहे थे। अब ये सब कुछ सुनकर बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि uber जो लोगों को सर्विस देती है उसके तो वो अच्छे खासे पैसे चार्ज करती है, तो फिर ड्राइवर्स के साथ आखिर ऐसा क्या हो रहा है जो उनको अपनी जान गंवानी पड़ रही है। तो देखो, इस चीज़ को डिटेल में समझने के लिए हमें uber के वर्किंग मॉडल को समझना होगा। अपनी राइड लेने के बाद जो किराया आप ड्राइवर को देते हो उसमें से 30% uber अपने पास रख लेती है और जो बाकी का बचा हुआ 70% है वो उस ड्राइवर को मिलता है। अब ये सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि ड्राइवर को मिले 70% पैसे में से जब आप फ्यूल कॉस्ट, गाड़ी की EMI, गाड़ी का मेंटेनेंस, टोल और गवर्नमेंट को देने वाले टैक्सेस हटा देते हो तो ड्राइवर के पास बहुत ही कम पैसे बचते हैं। अब इसमें सब कुछ मैनेज किया जा सकता है, लेकिन जब ड्राइवर के पास अपनी गाड़ी की EMI देने तक के पैसे नहीं बचते तो वो मजबूरन अपनी जान ले लेता है। आज ऐसा कोई देश नहीं है जहां पर uber गई हो और वहां पे ड्राइवर्स ने उनके खिलाफ प्रोटेस्ट ना किया हो। और हर जगह पर ये जो ड्राइवर्स होते हैं उनकी डिमांड सिर्फ इतनी होती है कि कंपनी उनसे लेने वाले कमीशन को कम कर दे। और ये जितने भी प्रोटेस्ट होते हैं इनको सभी लोकल टैक्सी कंपनीज भी सपोर्ट करती आई है, क्योंकि uber ने उनका भी बिजनेस खराब कर दिया। लोकल टैक्सी कंपनीज और अथॉरिटीज इनकी तो uber के ऊपर पहले से नजर थी, लेकिन अब ड्राइवर्स भी uber के खिलाफ होने लगे थे। मगर इस सब के बावजूद ट्रेविस ने इन सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से इग्नोर कर दिया। उन्हें इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता था, क्योंकि उनका एक ही मिशन था कि कंपनी को जल्दी से जल्दी दुनिया भर में एक्सपैंड करना है, जिसके लिए 2014 में उन्होंने uber फ्रेश नाम का एक और डिवीजन खोला, जिसको आज हम सब लोग uber ईट्स के नाम से जानते हैं। और पता है, uber ईट्स भले ही आज इंडिया से जा चुकी है, लेकिन uber के ओवरऑल रेवेन्यू के अंदर uber ईट्स 46.55% कंट्रीब्यूट करती है और बाकी का जो 48.43% है वो आता है उनके टैक्सी बिजनेस से, और बचा हुआ जो 5% है वो uber फ्राइट से आता है। uber फ्राइट ये भी uber का एक और वेंचर है जिसको 2017 में लॉन्च किया गया था, जो कि शिपर्स और कैरियर्स इन दोनों लोगों को आपस में कनेक्ट करती है। और इन्हीं सब चीजों के चलते 2017 तक जो uber की वैल्यूएशन है वो $69 बिलियन पहुंच जाती है। लेकिन इस सब के बावजूद भी जून 2017 में ट्रेविस uber से रिजाइन कर देते हैं। और ये उन्होंने अपनी मर्जी से नहीं किया था, बल्कि कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थे उन्होंने उन्हें फोर्स किया था कि आप ये चीज अभी के अभी करो। और पता है क्या, जैसे ही ट्रेविस इस कंपनी से रिजाइन करते हैं, अगले कुछ ही सालों में इस कंपनी की पूरी किस्मत बदल जाती है। पर यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल आता है कि uber को आखिर इतना ऊपर ले जाने वाले ट्रेविस को डायरेक्टर्स ने कंपनी से क्यों निकाल दिया, और जब ट्रेविस ने कंपनी को छोड़ा तो uber की क्या हालत हुई। तो देखो, अभी तक हमने ये जाना है कि पूरी दुनिया में जो uber है वो ड्राइवर्स की तरफ से प्रोटेस्ट फेस करती आई है, मगर धीरे धीरे अब ड्राइवर्स ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जो uber के कस्टमर्स थे वो भी उनके खिलाफ कंप्लेंट्स करने लगे थे। 8 दिसंबर 2014 को दिल्ली के अंदर एक लड़की uber से कैब बुक करवाती है क्योंकि रात का टाइम था और उसे अपने ऑफिस से घर जाना था, लेकिन वही uber driver उस गाड़ी में उस लड़की का रेप कर देता है। और जब ऐसा होता है तो कई सारे लोगों ने uber की सिक्योरिटी के ऊपर सवाल उठाना शुरू किया, क्योंकि इसी तरीके से अगर देखा जाए तो जो चीज इस लड़की के साथ हुई थी वो आने वाले टाइम में और भी लोगों के साथ हो सकता था। और ये हुआ भी, क्योंकि ये कोई अकेला केस नहीं था। 2019 के अंदर uber ने अपनी यूएस सेफ्टी रिपोर्ट डिस्क्लोज करी थी, जिसके अंदर ये बताया गया कि 2018 में 3045 सेक्सुअल असॉल्ट्स और 9 मर्डर के केसेस हुए हैं uber टैक्सी में। पर पता है क्या, लोगों के uber से नाराज होने के पीछे सिर्फ यही कारण नहीं थे, क्योंकि मार्च 2017 में न्यूयॉर्क टाइम्स की एक इन्वेस्टिगेशन के अंदर ये बात पब्लिक हो जाती है कि uber किस तरीके से ग्रे वॉल टेक्नोलॉजी यूज करके अथॉरिटीज को चकमा देता था। यही नहीं, इनफैक्ट इस रिपोर्ट के अंदर उनके हेल्प प्रोग्राम जो कि उन्होंने लिफ्ट को बर्बाद करने के लिए इस्तेमाल किया था उसका भी खुलासा कर दिया गया। इनफैक्ट अगस्त 2017 में यह भी सामने आता है कि uber अपने पैसेंजर्स को डेस्टिनेशन पर छोड़ने के बाद अगले 5 मिनट तक ट्रैक करती थी ताकि उन्हें यह पता लग पाए कि आखिर ये कस्टमर जा कहां रहा है। और जब ये सारी बातें बाहर आती हैं तो सभी अथॉरिटीज, टैक्सी कंपनीज और ड्राइवर्स, इनफैक्ट कस्टमर्स भी ये सब लोग uber के खिलाफ हो जाते हैं, जिससे कि uber की मार्केट रेपुटेशन बहुत ज़्यादा खराब होने लगती है। सोशल मीडिया पर अब लोग ट्रेंड कर रहे थे डिलीट uber, और कई सारे लोगों ने तो uber को डिलीट भी कर दिया था। अब बैक टू बैक ये सब कुछ होने के बाद uber काफी नीचे गिरती जा रही थी और ये सब कुछ बस चल ही रहा था कि फरवरी 2017 के अंदर गूगल अपनी सेल्फ ड्राइविंग यूनिट भी लॉन्च कर देती है, जिसके बाद गूगल ने ही uber के ऊपर केस कर दिया कि uber ने उनका ट्रेड सीक्रेट चुराया है। अब जब कंपनी के डायरेक्टर्स ये सब होता देखते हैं तो वो ट्रेविस को कंपनी से निकालने का फैसला करते हैं और उनकी जगह पर दारा खोसरोशाही, ये आदमी uber का नया सीईओ बनता है। और जैसे ये होता है तो कंपनी ड्राइवर्स और एम्प्लॉयज सभी के साथ अपने रिलेशंस को दोबारा इंप्रूव करना शुरू करती है। कस्टमर सर्विस और सिक्योरिटी के ऊपर दोबारा से फोकस किया गया और कई सारे नए चेंजेस आए। फिर 2018 में गूगल ने जो uber के ऊपर केस किया था उसको भी $245 मिलियन में सेटल कर दिया गया और ये सब कुछ करने की वजह से अब कंपनी दोबारा से अपना कमबैक कर रही थी। और मई 2017 से लेकर जून 2018 के बीच uber ने जो उनकी राइट्स 5 बिलियन थी उनको बढ़ाकर 10 बिलियन पर पहुंचा दिया, जिसके बाद मई 2019 के अंदर uber अपना आईपीओ लेकर आती है। अब चीजें काफी बदलने लगी थी, uber लगातार ग्रो कर रही थी और 2021 में वो record number of active users को हिट करती है। उनके एप्लीकेशन के ऊपर इस साल पर 118 मिलियन एक्टिव यूजर्स थे और इसी तरीके से धीरे धीरे uber की ट्रेन पटरी पर आने लगती है। लेकिन अचानक जुलाई 2022 में the guardian की एक इन्वेस्टिगेशन के अंदर 1,24,000 डॉक्यूमेंट्स लीक हो जाते हैं और ये वही डॉक्यूमेंट्स थे जिनके अंदर uber के पुलिस को धोखा देने, ड्राइवर्स के खिलाफ वायलेंस का फायदा उठाने और सीक्रेटली गवर्नमेंट के साथ लॉबी करने जैसे बड़े बड़े खुलासे हो गए। मगर एक कैच था, वो कैच ये था कि uber के कस्टमर्स अब उनसे ज़्यादा नाराज़ नहीं होते थे। उन्होंने ट्रस्ट बिल्ड कर लिया था। वो ये कहते थे कि कंपनी ने हो सकता है पहले कुछ गलत काम किए हो, लेकिन आज वो लोग इंप्रूव कर रहे हैं। यही कारण था कि फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंदर अपने दूसरे क्वार्टर में uber ने पहली बार प्रॉफिटेबिलिटी रिपोर्ट करी। इनफैक्ट क्वार्टर 2 के बाद जो क्वार्टर 3 था वो भी कंपनी के लिए प्रॉफिटेबल ही रहा है। इस पूरी कहानी से हमें ये समझ आता है कि कामयाबी कोई बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन आखिर किस कीमत पर। कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, ये तो हम सभी ने सुना है। लेकिन बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर कुछ पाने के लिए किसी को अपनी जान दांव पर लगानी पड़े तो वो चीज़ बिल्कुल भी वर्थ it नहीं है। और ऐसा ही कुछ देखा है हमने uber के केस में कि कैसे खुद को बड़ा बनाने के लिए कंपनी ने कई सारे लोगों की जिंदगी हमेशा के लिए बर्बाद कर दी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ये राइट वाला वीडियो जरूर से देखना, क्योंकि इसमें मैंने एकदम डिटेल में बताया कि मोटा भाई अंबानी का जियो सिनेमा आज आखिर ऐसा क्या कर रहा है कि वो आने वाले टाइम में नेटफ्लिक्स और अमेजॉन प्राइम को बहुत ही खतरनाक टक्कर देने वाला है।